दोस्तों टी ट्वेंटी विश्व कप में भारत की लगातार दूसरी हार ने समीकरण बिगाड़ दिए हैं और भारत की अब सेमीफाइनल में पहुँचने की उम्मीदें ना के बराबर बची है। हालाँकि दोस्तों, Virat Kohli की जीत इसमें भारी पड़ी है। कप्तान के तीन गलत फैसलों की वजह से टीम हारी है, ऐसा cricket के फैंस मान रहे हैं। वैसे दोस्तों टी विश्व कप में न्यूजीलैंड के खिलाफ हुए करो या मरो के मुकाबले में भारतीय कप्तान Virat Kohli की जिद ही ऐसी है जो कि टीम पर भारी पड़ी। उनका कोई भी फैसला टीम के काम न आया, उल्टा भारत न्यूजीलैंड से हार गया और सेमीफाइनल में पहुँचने की उम्मीदें और कमजोर हो गई है। इस match में कोहली ने बल्लेबाजी क्रम में तीन बड़े बदलाव किए थे, लेकिन उनका एक भी दाव नहीं चला और भारतीय टॉप ऑर्डर बिखर गया और महज 50 रन के भीतर चार बल्लेबाज पेवेलियन लौट गए। इस वजह से भारतीय टीम न्यूजीलैंड के खिलाफ बड़ा स्कोर खड़ा नहीं कर पाई। न्यूजीलैंड के खिलाफ मुकाबले के लिए सूर्यकुमार यादव की जगह ईशान किशन को प्लेइंग इलेवन में मौका दिया गया था और टॉस के वक्त ही कप्तान कोहली ने यह कह दिया था कि ईशान टॉप ऑर्डर में खेलेंगे। अब सवाल दोस्तों यह है कि आखिर क्यों विराट ने तीन अंतर्राष्ट्रीय टी खेलने वाले अनुभवहीन ईशान किशन से पारी की शुरुआत कराने का जोखिम उठाया, वो भी तब जब ईशान को नई गेंद से ट्रेंट बोल्ट और टिम साउथी जैसे स्विंग गेंदबाजों का सामना करना था। जैसी आशंका थी वैसा ही हुआ। ईशान किशन एक चौका मारकर बोल्ट का शिकार बन गए। वहीं दोस्तों Virat Kohli का दूसरा चौंकाने वाला फैसला था rohit sharma को बतौर ओपनर नजरअंदाज करना। करो या मरो के मुकाबले में ईशान किशन को टॉप ऑर्डर में खिलाने के लिए रोहित के बल्लेबाजी क्रम में बदलाव किया गया। वो तीन नंबर पर खेलने आए और इस सीढ़ी की गेंद पर बड़ा शॉट खेलने के चक्कर में वो भी सस्ते में आउट हो गए। रोहित ने चौदह में चौदह रन बनाए। इससे टीम इंडिया के मध्यक्रम पर और दबाव आ गया। रोहित का रिकॉर्ड बतौर ओपनर शानदार है। उन्होंने 113 अंतर्राष्ट्रीय टी में से 80 में ओपनिंग की है और इनमें उन्होंने 2404 रन बनाए। रोहित ने पारी की शुरुआत करते हुए टी में चार शतक भी ठोके हैं। ऐसे में विराट का यह फैसला समझ से परे था। वहीं दोस्तों तीसरा गलत फैसला उनका केएल राहुल के लिए था। न्यूजीलैंड के खिलाफ मुकाबले में केएल राहुल शीर्ष क्रम में अपना स्थान बरकरार रख रहे थे, जबकि rohit sharma को तीन नंबर पर बल्लेबाजी करनी पड़ी। राहुल के पास मध्य क्रम में बल्लेबाजी करने का एक अच्छा अनुभव रहा है और वो अंतर्राष्ट्रीय cricket और आईपीएल दोनों में मध्य क्रम में बल्लेबाजी कर चुके हैं और मिडिल ऑर्डर में खेलते हुए उनका रिकॉर्ड भी अच्छा है। ऐसे में उनको मिडिल ऑर्डर में खिलाया जा सकता था। केएल राहुल ने चार नंबर पर बल्लेबाजी करते हुए पांच मैचों में सत्यासी की औसत से एक सौ चौहत्तर रन भी बनाए हैं। उन्होंने नाबाद एक सौ दस रन की पारी भी खेली है। ऐसे में अगर कोहली को बल्लेबाजी क्रम में बदलाव भी करना था तो राहुल को चार नंबर पर भेजा जा सकता था और उनकी जगह रोहित से पारी की शुरुआत कराई जा सकती थी। बल्लेबाजी क्रम में हुए बदलाव के कारण कोहली खुद भी अपने पसंदीदा तीन नंबर के बजाय चार नंबर पर बल्लेबाजी के लिए आए और वो भी नौ रन बनाकर आउट हो गए और टीम इंडिया को हार झेलनी पड़ी। वैसे दोस्तों आपको क्या लगता है और कौन से ऐसे फैसले थे जिससे कि टीम इंडिया की हार तय हो गई थी? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद, जय भारत।